नमस्कार फ्रेंड्स, जय हिंद। मेरा नाम है प्रितेश जोशी और राजस्थान का इतिहास यानी हिस्ट्री ऑफ राजस्थान के इस बड़े इंटरेस्टिंग सेशन में आप सभी का स्वागत है। तो भाई पिछले वाले पार्ट में जिसमें हम प्राचीन सभ्यताओं की बात कर रहे थे, भाग नंबर दो में हमने डिस्कस किया था तीन इंपॉर्टेंट सभ्यताएं। कौन कौन सी थी वो? पहले हमने बात करी गणेश्वर सभ्यता की। तो जल्दी से मुझे बता दो भाई वो कौन से जिले में है, तो हमें सबको पता है सीकर डिस्ट्रिक्ट में है। कौन सी नदी के किनारे पे वो बसा हुआ था, तो वो याद है अच्छे से, कांतली नदी थी। फिर हमें ये देखा कि किस तरीके से उसे ताम्र सभ्यताओं की जननी भी है कहा जाता है। फिर हमने बात करी थी आपकी दूसरी सभ्यता यानी आहड़ सभ्यता की। जब हम आयड़ सभ्यता आहड़ सभ्यता की बात करते हैं तो हमने डिस्कस किया था उसके चार इंपॉर्टेंट उत्खननकर्ता कौन कौन से जिले में थे, तो हमने देख लिया था भाई उदयपुर में है और आयड़ बेड़ाच नदी के किनारे पर है। हमने जो चार इंपॉर्टेंट उत्खननकर्ता की बात की थी तो हमने निमोनिक से याद करने की कोशिश की थी, Akshay Kirti Vyas, H D Sakhaliya, R C Agarwal और साथ साथ में कौन से, वीरेंद्रनाथ मिश्र साहब। अच्छा, फिर हमने बात करी थी कि आयड़ सभ्यता के अंदर क्या क्या इंपॉर्टेंट चीजें मिली, तो याद करो भाई बिना हत्ते का जलपात्र देखने को मिला था, हमें बनासियन बुल देखने को मिला था, ये सारी की सारी चीजें अपन ने डिस्कस करी थी। फिर हमने बात करी थी आहड़ सभ्यता के ही एक इंपॉर्टेंट साइट जिसका नाम है बालाथल। बालाथल को अपन ने याद भी किया था कि भाई एक बाला है जिसके पास एक ग्यारह कमरों का भवन है। भाई हमें बालाथल सभ्यता से ग्यारह कमरों का भवन देखने को मिला था, तांबे के आभूषण देखने को मिले थे। ये सारी की सारी चीजें अपन ने पिछली पार्ट यानी भाग नंबर दो के अंदर डिस्कस करी थी। तो इसका तो क्विक रिविजन हो गया। अच्छा, इनको बार बार याद करते रहो, अपने निमोनिक पर्सनल लेवल पर भी बनाते जाओ। जितने अच्छे निमोनिक होंगे, जितने फनी निमोनिक होंगे, उतनी ज़्यादा अच्छे से अपन को ये सारी की सारी चीज़ें याद रहेगी। अब आज बात कर लेते हैं पार्ट नंबर थ्री के बारे में, भाग नंबर थ्री, और अपनी जो इंपॉर्टेंट सभ्यता एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जो दे रखी है R S M S S B board ने जो इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ व्यू से जितनी भी सभ्यताएं दे रखी है वो इस वाले पार्ट के अंदर कवर हो जाएगी। आज हम बात करने वाले हैं वन ऑफ द इंपॉर्टेंट सभ्यता बैराट सभ्यता के बारे में। बैराट सभ्यता एक ऐसी सभ्यता है जिसका बुद्ध धर्म से बड़ा रेलेवेंस है, मौर्यकालीन युग की है। ये सारी की सारी बातें आज इस क्लास में अपन चर्चा करेंगे। साथ ही साथ आज की इस क्लास में हम लास्ट में देखने वाले हैं एक बढ़िया सा राजस्थान का मैप लेंगे और जितनी भी इंपॉर्टेंट सभ्यताएं पूरे के पूरे राजस्थान की है उसको ज्योग्राफिकली याद करने की कोशिश करेंगे। एक क्विक रिविजन भी हो जाएगा और अगर कोई बची हुई छोटी मोटी सभ्यता रह भी जाती है तो वो इस मैप के अंदर जो है वो अपन अच्छे से याद कर लेंगे। ठीक है भैया, स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले बैराट सभ्यता के बारे में। बैराट सभ्यता के बारे में अपन कब, क्यों और कौन के कॉन्सेप्ट में तो अपन देख ही लेते हैं। आपने बैराट सभ्यता कभी ना कभी न्यूज़पेपर में या कहीं ना कहीं जरूर पढ़ा होगा, उत्खनन होते रहते हैं इन सारी चीजों के बारे में। अब जो है अपन इसको कब, क्यों और कौन के कॉन्सेप्ट में समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले बैराट सभ्यता की एक पिक्चर जो है ये आप देख सकते हो। ठीक है भैया, तो स्टार्ट करते हैं बैराट सभ्यता के बारे में। पहली और इंपॉर्टेंट चीज हमें अच्छे से पता है कि बैराट सभ्यता जो है वो मौर्यकालीन सभ्यता है। कहां पर स्थित है? तो साहब जयपुर में स्थित है। क्वेश्चन डायरेक्ट यहीं से ही आ जाएगा कि भाई बैराट सभ्यता कहां पर स्थित है, तो क्वेश्चन आंसर क्या होगा भाई जयपुर जिले में। एग्जैक्ट कौन सी जगह है? तो जयपुर से अस्सी पिचासी किलोमीटर दूर एक जगह है विराटनगर, वहां पर है ये। और विराटनगर की अगर अपन बात करें तो ये मत्स्य मत्स्य जनपद की राजधानी भी रहा हुआ है। अब मैंने आप लोगों को एक चीज डिस्कस करके बताई थी कि जब भी हम सभ्यताएं देखते हैं तो हम ये देखते हैं कि किसी ना किसी नदी के किनारे कोई ना कोई नदी जरूर इंपॉर्टेंट होती है जिसके तट पर सभ्यता डेवलप हुई होती है। बैराट की अपन बात करें तो नदी का नाम आता है बाणगंगा। जगह कौन सी है, जिला कौन सा है, तो जयपुर है। एग्जैक्ट कौन सी है, तो विराटनगर। विराटनगर कौन सा, मत्स्य जनपद की जो राजधानी रहा था। तो ये प्लेस के लेकर अगर कोई सा भी क्वेश्चन आता है, रिवर को लेकर कोई सा भी क्वेश्चन आता है, तो सारे के सारे फैक्ट्स अपन को यहाँ पे याद रहने चाहिए। अब सभ्यता है तो उसका कोई ना कोई उत्खननकर्ता भी होगा। उत्खननकर्ता कौन है उनको भी देख लेते हैं। सबसे पहले फेज में उत्खनन होता है 1936 में। कब होता है भैया? 1936 में। करने वाले व्यक्ति कौन? दयाराम साहनी, डी आर साहनी। दूसरे फेज में 1962 में जब यहां पे उत्खनन होता है तब उत्खननकर्ता यानी एक्सकावेटर्स कौन थे? नील रत्न बनर्जी और के एन दीक्षित। के एन दीक्षित बोले तो कैलाश नाथ दीक्षित। क्लियर है यहां तक बात? अब देखो सबसे पहले अपन ने प्लेस देख ली, अब अपन देख रहे हैं उत्खननकर्ता। तो उत्खननकर्ता को याद करने की अपनी पर्सनल फनी ट्रिक्स तो आपको बनानी है। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल देकर मैं यहां पे बता देता हूं। अगर, अगर, अगर अपन को जो है बैराट सभ्यता के जितने भी उत्खनन करता है उनके नाम याद रखने, तो अपन को सिर्फ एक निमोनिक याद रखना है कि एक डॉक्टर है जो नॉर्दर्न रेलवेज की रेलगाड़ी में बैठकर कैलाश माउंटेन पर चढ़ गया। कि भाई एक डॉक्टर साहब हैं जो नॉर्दर्न रेलवे की रेलगाड़ी में बैठकर कैलाश माउंटेन पे चढ़ गया। अब लगेगा कि सर यार ये क्या बातें करने लग गए आप, तो भाई निमोनिक है फनी सा। कैसे याद करोगे? डीआर बोले तो डीआर साहनी, एनआर बोले तो नीलरत्न बनर्जी, और साथ में कैलाश बोले तो Kailash Nath Dikshit. Doctor northern railway और कैलाश, डॉक्टर नॉर्दर्न रेलवे और कैलाश। तो यहां पे उत्खननकर्ता के ऊपर अगर कोई भी सवाल फंसता है तो हम उसको आसानी से जो है वो बड़ा क्लियरली अपन उसका आंसर दे देंगे। ठीक है, अब देख लेते हैं अपन को कि इस बैराट सभ्यता से अपन को इंपॉर्टेंट क्या-क्या चीजें देखने को मिली, तो उनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। अपन को मिलते हैं यहाँ पे सर्वाधिक शैल चित्र। सबसे ज्यादा अगर क्वेश्चन आ जाए कि कहां पर शैल चित्र पाए गए हैं तो क्या आंसर होगा? बैराट सभ्यता। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, जब बैराट के आसपास की जो चट्टाने हैं वहां पर हमें शंख लिपि देखने को मिलती है। मतलब जितनी भी चट्टाने हैं उनके ऊपर शंख के शेप की, शंख के शेप की लिपि स्क्रिप्ट देखने को मिलती है, जिसको कहा गया शंख लिपि। तो क्वेश्चन आ जाए कि कौन सी सभ्यता से हमें शंख लिपि प्राप्त हुई, तो आंसर क्या होगा? बैराट सभ्यता से। दो चीजें क्लियर है। पहली चीज क्या मिली कि भैया हमें यहां पर शंख लिपि देखने को मिली, और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज सर्वाधिक शैल चित्र कहां पर देखने को मिले, तो बैराट सभ्यता में देखने को मिले। क्लियर है यहां तक बात, कोई डाउट नहीं रहना चाहिए। तीसरी चीज इंपॉर्टेंट कि यहां पे पूर्व आर्यन लोगों की विद्यमानता के ऐतिहासिक प्रमाण देखने को मिलते हैं, यानी पूर्व आर्यन लोगों के विद्यमानता के ऐतिहासिक प्रमाण देखने को मिलते हैं। अब बात हो जाती है बैराट की, तो आपको लगेगा यार बैराट में तो और सारे फैक्ट्स थे। देखो ये सारे इंपॉर्टेंट प्रोविजन, ये इंपॉर्टेंट चीजें थी आर्कियोलॉजिकल एक्सकवेशन की। अब अपन थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं कि किस तरीके से बैराट और बुद्ध धर्म का साथ था। बैराट सभ्यता को अपन क्रोनोलॉजिकली समझने की कोशिश करते हैं और उसके अंदर क्या-क्या इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं इसके बारे में भी अपन चर्चा कर लेते हैं। चलो भाई, तो बैराट और बुद्ध धर्म क्या रिश्ता था, क्या अटूट रिश्ता था और बैराट से हमें क्या-क्या चीजें देखने को मिली उसके बारे में भी चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं प्राचीन सभ्यताओं में बैराट और बुद्ध धर्म की बात। तो एक क्वेश्चन आया था किसी ना किसी एग्जाम में कि भाई भीम डूंगरी गणेश डूंगरी ये किस सभ्यता के पार्ट है? तो एक बात बता देता हूं, बैराठ सभ्यता के अंदर तीन पहाड़ों के नाम आपको याद रखने हैं। कौन कौन से भाई? एक तो है बीजक की पहाड़ी, बीजक की पहाड़ी, दूसरा है भीम डूंगरी और तीसरा है गणेश डूंगरी। गणेश डूंगरी, गणेश डूंगरी का रिलेशन किससे है? तो बैराठ सभ्यता से। अब जब एक्सकवेशन हुआ, एक्सकवेशन हुआ यानी कि 1837 के अंदर कैप्टन बर्ट नाम के एक व्यक्ति होते हैं जो बीजक की पहाड़ी से भाब्रू अभिलेख की खोज करते हैं। बैराठ में ही है बीजक की पहाड़ी, वहां से भाब्रू अभिलेख की खोज करते हैं। तो सबसे पहले तो ये फैक्ट याद कर लो, कब हुआ? तो 1837 में हुआ। खोज किसने की? तो कैप्टन बर्ट ने की। कहां पर की? बीजक की पहाड़ी पर की। और उनको एक भाब्रू शिलालेख मिला। क्या मिला भाई? भाब्रू शिलालेख मिला। अब देख लेते हैं भाई ये भाब्रू शिलालेख क्या था। जब भी हम बात करते हैं भाब्रू शिलालेख की तो इससे हमें दो तीन इंपॉर्टेंट चीजें देखने को मिलती। पहली चीज अपन को इंपॉर्टेंट देखने को ये मिलती है कि इससे हमें पता चला महान सम्राट अशोक, महान सम्राट अशोक का धम्म, बुद्ध और संघ के प्रति निष्ठा। अगर क्वेश्चन आ जाए कि भाई भाब्रू अभिलेख से हमें क्या देखने को मिला, तो महान सम्राट अशोक की धम्म, बुद्ध और संघ के प्रति निष्ठा व्यक्त की गई है इसी भाब्रू अभिलेख, भाब्रू शिलालेख के अंदर। और दूसरी बात अगर अपन बात करें भाब्रू शिलालेख में क्या है, तो भाब्रू शिलालेख हमें जानकारी देखता है बुद्ध धर्म के और दूसरे इंपॉर्टेंट स्क्रिप्चर्स की, और जो बुद्ध इंपॉर्टेंट लिटरेचर्स थी उनके बारे में भी हमें जानकारी देता है। कौन सा अभिलेख, कौन सा शिलालेख? भाब्रू शिलालेख। क्लियर है यहां तक बात? अब क्वेश्चन आ जाए, मुझे जल्दी से बता दो, भाब्रू अभिलेख, भाब्रू शिलालेख के ऊपर जितने भी क्वेश्चन आ जाए उसको अपन सारी तरीके से जो है ना इजीली हल कर सकते हैं। क्या क्वेश्चन आ जाए? पहला क्वेश्चन तो ये आ जाए कि भाई भाब्रू शिलालेख की खोज किसने की? तो कैप्टन बर्ट ने की थी। कब की थी? तो 1837 में की थी। अच्छा, किस जगह पर की? तो बीजक की पहाड़ी पे की थी। भाब्रू शिलालेख, ये फोटो देख लो, भाब्रू शिलालेख। क्लियर है यहां तक बात? अब भाब्रू शिलालेख की बात कोई सा भी क्वेश्चन आ जाए सारे के सारे आंसर अपन हल कर देंगे। दूसरा, भीम पहाड़ी से हमें मिलता है बैराठ अभिलेख। क्या मिलता है भैया? बैराठ अभिलेख देखने को मिलता है। अब इस बैराठ अभिलेख के अंदर क्या है तो उसको भी सुन लो। बैराठ अभिलेख के अंदर धम्म के प्रचार और प्रसार की जानकारी देखने को मिलती है। अगर क्वेश्चन आ जाए कि बैराठ अभिलेख से हमें क्या देखने को मिलता है, तो भाई धम्म के प्रचार और प्रसार के बारे में जानकारी बैराठ अभिलेख से देखने को मिलती है। कहां मिला? तो भीम डूंगरी के ऊपर ये मिला। क्लियर है यहां तक बात? कोई डाउट नहीं रहना चाहिए। तो भाई ये भाब्रू अभिलेख, पहली चीज कि इसमें बुद्ध, धम्म और संघ लिखा हुआ है। कौन सी लिपि में? तो बात कर लेते हैं भाई ब्राह्मी लिपि में। ब्राह्मी लिपि के अंदर बुद्ध, धम्म और संघ लिखा हुआ है यहां पर। और भाब्रू अभिलेख के अंदर क्या किया कि इन तीनों के प्रति निष्ठा व्यक्त की गई है। किसकी? अशोक की निष्ठा इन तीनों के प्रति, धम्म, बुद्ध और संघ के प्रति निष्ठा व्यक्त की गई है। क्लियर है यहां तक बात? और अपन को क्या मिला उसके बारे में भी जानकारी मिल लेते हैं। जब हम बात करते हैं बैराठ सभ्यता की तो हमें देखने को मिलता है वहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट सा बुद्ध स्तूप, एक बहुत इंपॉर्टेंट सा बुद्ध स्तूप। आपने बुद्ध स्तूप देखा ही होगा, बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। हाँ, जब हम बात करते हैं बुद्ध स्तूप की, जब हम बात कर लेते हैं बुद्ध स्तूप की, तो वो बुद्ध धर्म के अंदर बड़ी रेलेवेंस रखता है, उसकी रिलीजियस रेलेवेंस बहुत ज्यादा है। और हमें यहाँ पे क्या मिला, एक बौद्ध गोलाकार मंदिर देखने को मिला। क्या मिला भाई? बौद्ध गोलाकार मंदिर देखने को मिला। अच्छा, जब हम बुद्ध स्तूप और बुद्ध मंदिर की बात करते हैं तो इसके अलावा भी कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें देखने को मिलती है हमें बैराट सभ्यता से। डिस्कस कर लें किस किस को मिलती है। एक तो यहां पे हमें रंगीन मृदभांड देखने को मिलते हैं, रंगीन मृदभांड, रंगीन मृदभांड। अब एक क्वेश्चन यहां पर उठता है, मुझे जल्दी से बताओ और इससे पता चल जाएगा भाई आपकी तैयारी जो है वो कितनी स्ट्रांग चल रही है। मुझे अच्छे से बताओ कि भाई जब हम बात कर रहे थे दूसरी सभ्यताओं की, तो कौन सी थी वो सभ्यता जिसके अंदर हमें काले और लाल मृदभांड देखने को मिलते हैं, जिन्हें लोकल भाषा में गोरे और कोठ कहा जाता है। भाई बता दो कौन सी सभ्यता थी। तो हमें अच्छे से याद है भाई वो आहड़ सभ्यता जी थी जिसमें गोरे और कोठ, काले और लाल मृदभांड देखने को मिलते हैं। क्लियर है? और हमें क्या मिला यहां पर बैराट सभ्यता से, तो हमें पंच मार्क सिक्के, पंच मार्क सिक्के, पंच मार्क्ड कॉइन्स जो है वो देखने को यहां पर मिलते हैं। पंच मार्क्ड कॉइन्स, पंच मार्क्ड सिक्के यहां पर देखने को मिलते हैं। क्लियर है यहां तक बात? अब जब भाब्रू अभिलेख की बात कर ली, ये सारी की चीजों की बात कर ली, उसके बाद राम सिंह सेकंड के बारे में बात करते हैं। जयपुर के महाराजा राम सिंह सेकंड इस बैराट सभ्यता की खोज करवाते हैं और खोज के दौरान उन्हें क्या मिलता है वो बड़ा इंटरेस्टिंग था। खोज के दौरान उन्हें एक स्वर्ण मंजूषा देखने को मिलती है, एक स्वर्ण कलश देखने को मिलता है। और इस स्वर्ण कलश के अंदर क्या था? इस स्वर्ण कलश के अंदर बुद्ध के अवशेष रहे होंगे। इस स्वर्ण के अंदर, इस स्वर्ण मंजूषा के अंदर बुद्ध के अवशेष रहे होंगे। तो ये फैक्ट भी अपन को बैराट सभ्यता से रिलेटेड याद करना है। क्या कि भाई जयपुर के महाराजा राम सिंह सेकंड ने जब वहां पर खोज करवाई तो उन्हें क्या मिला? उन्हें मिला एक स्वर्ण मंजूषा, एक स्वर्ण कलश जिसके अंदर बुद्ध, भगवान बुद्ध के अवशेष रहे होंगे। वैसे कहा जाता है कि भगवान बुद्ध के अवशेष अलग-अलग जगहों पर उनके अनुयायियों ने फैला दिए थे, पर एक ये भी कॉन्सेप्ट है, एक कंट्रोवर्सी ये भी है कि भाई जयपुर के महाराजा राम सिंह सेकंड के समय वहां पे एक स्वर्ण मंजूषा मिला और ऐसा कहा जाता है कि उसमें भगवान बुद्ध के अवशेष रहे होंगे। क्लियर है यहां तक बात? और दूसरी इंपॉर्टेंट बात, ये जो बैराट सभ्यता है इसके बारे में हमें एक चीनी यात्री हैन सांग भी जो है वो इंफॉर्मेशन देता है। तो इन हैन सांग के बारे में क्या कहता है वो इंफॉर्मेशन, ये सारी की सारी चीजें डिस्कस कर लेते हैं। तो पहले अपन बात कर लेते हैं हैन सांग के बारे में कि भाई हैन सांग जो है वो क्या-क्या बातें कह रहा था और कौन है ये हैन सांग। तो इसके बारे में चार पांच important facts examination point of view से। हैन सांग, ठीक है, हैन सांग पहली चीज तो ये किसके काल में आया, तो साहब ये हर्षवर्धन के काल में आया था, हर्षवर्धन के काल में आया था। दूसरी, इसकी इंपॉर्टेंट कोई किताब है क्या? हाँ साहब इसकी किताब है, उस किताब का नाम है सी यू की। क्या नाम है उस किताब का? सी यू की। अच्छा, तीसरी इंपॉर्टेंट बात कि जो सी यू की किताब है ये पुष्यभूति, पुष्यभूति वंश के बारे में हमें जानकारी देती है। कौन से वंश के बारे में जानकारी देती है? पुष्यभूति वंश के बारे में हमें जानकारी देती है। तो ये फोटो भी देख लो भाई इस हैनसांग की, बढ़िया फोटो लग रही है, हैंडसम लग रहा है ये। हाँ, तो चीनी यात्री हैनसांग के बारे में दो चार फैक्ट। अब ये हैनसांग के बारे में हमने बैराट से रिलेटेड क्यों बात करी? क्योंकि बैराट सभ्यता के बारे में जानकारी हमें ये हैनसांग भी देता है। क्या कहता है? ये कहता है कि भैया यहां पर है ना आठ बौद्ध मंदिर थे, एट इंपॉर्टेंट टेम्पल्स थे, और इन टेम्पल्स का जो नाश है, जो विनाश है, वो किसने कर दिया था? हुण राजाओं ने। कौन से राजाओं ने? हुण राजाओं ने जो है इसका विनाश कर दिया था। किनका विनाश कर दिया था? बैराट सभ्यता के जो इंपॉर्टेंट मंदिर थे उनका विनाश कर दिया था हुण राजा ने। क्लियर है यहां तक बात? तो हैनसांग से रिलेटेड और जो बेसिक सी अच्छी सी बढ़िया सी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है वो दे दी। और एक चीज याद कर लो, कभी भी एग्जाम में आ जाए तो अपन इसको याद के तौर पे कर सकते हैं कि भाई ह्वेनसांग को, इस ह्वेनसांग को एक प्रिंस ऑफ पिलग्रिम्स भी कहा जाता है, प्रिंस ऑफ पिलग्रिम्स भी कहा जाता है, प्रिंस ऑफ पिलग्रिम्स भी कहा जाता है, यानी तीर्थ यात्रियों का राजकुमार भी कहा जाता है। किसको कहा जाता है? हैनसांग को कहा जाता है तीर्थ यात्रियों का राजकुमार, तीर्थ यात्रियों का राजकुमार। अब हैनसांग के बारे में चार पांच इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हो गए। अब अपन को बैराट सभ्यता के बारे में देख लिया, तो ये पूरी की पूरी बैराट सभ्यता को अपन एक बेसिक से क्विक रिवीजन के तौर पे देख लेते हैं, जिससे अपन को टाइमलाइन के थ्रू ये सारी की सारी चीजें याद हो जाए। चलो भाई, तो अपन बात कर लेते हैं पूरी की पूरी बैराट सभ्यता को अपन क्विक रिवीजन कर लेते हैं, जिससे सारी की सारी चीजें अपन को अभी के अभी याद हो जाए। क्लियर है यहां तक बात? तो भाई अपन ने किसकी बात करी? सबसे पहले अपन ने बात करी बैराट सभ्यता की, बैराट सभ्यता की। ठीक है भाई, सबसे पहले अपन ने देखा कि अठारह सौ सैंतीस के अंदर कैप्टन बर्ट नाम का आदमी है, क्या नाम है भाई? कैप्टन बर्ट नाम का आदमी है जो यहां पर खोज करता है। खोज जब वो करता है तो उसको क्या मिलता है? बीजक की पहाड़ी पर, बीजक की पहाड़ी पर एक भाबरू अभिलेख देखने को मिलता है। भाबरू अभिलेख जो है वो इसको देखने को मिलता है, भाबरू अभिलेख इसको देखने को मिलता है। इस भाबरू अभिलेख के अंदर क्या है? इस भाबरू अभिलेख से हमें पता चला कि जो अशोक है उसकी बौद्ध धर्म, उसकी बौद्ध बुद्ध धम्म, बुद्ध धम्म और संघ के प्रति निष्ठा जाहिर की। कौन से अभिलेख में? भाबरू अभिलेख में। फिर जब हमने बात करी भीम डूंगरी की, भीम डूंगरी की, तो भीम डूंगरी से हमें देखने को मिला बैराठ अभिलेख, जो धम्म के प्रचार प्रसार की बात करता है। चलो भाई, ये सारी की सारी बात हो गई। उसके बाद आती है एंट्री किसकी? राम सिंह सेकंड की। कौन है भाई राम सिंह सेकंड? जयपुर के महाराजा हैं जो खोज करवाते हैं, और इनको भी एक स्वर्ण मंजूषा देखने को मिलती है। क्या मिलती है भाई? स्वर्ण मंजूषा देखने को मिलती है। स्वर्ण मंजूषा क्या है? एक स्वर्ण कलश है जिसके अंदर ऐसा कहा जाता है कि इसके अंदर भगवान बुद्ध के अवशेष रहे होंगे। क्लियर है यहां तक बात? अच्छा, और अपन को क्या क्या इंपॉर्टेंट चीजें मिली बैराट सभ्यता से? तो हमें देखने को मिलती है यहाँ पे शंखलिपि।
जो चट्टानों के ऊपर उकेरित थी। हमें देखने को मिलती है यहां पर कई सारे शैल चित्र और हमें देखने को मिलते हैं पूर्व आर्यों के विद्यमान के प्रमाण भी हैं हमें यहाँ पे देखने को मिलते हैं। अच्छा, और चीजें इंपॉर्टेंट अपन को क्या देखने को मिलती है, हमें यहाँ पे एक तो बौद्ध स्तूप और मंदिर देखने को मिलता है, एक तो स्तूप देखने को मिलता है, एक टेम्पल यानी मंदिर देखने को मिलता है। जब हम बात करते हैं स्तूप और टेम्पल की तो हमें याद आती है एक व्यक्ति की। उस व्यक्ति का क्या नाम था? ह्यून सांग। ह्यून सांग कौन था? ह्यून सांग तो साहब एक चाइनीज ट्रेवलर था, एक चाइनीज ट्रेवलर था। चाइनीज ट्रेवलर ह्यून सांग के बारे में भी चार पांच बढ़िया fact examination point of view से कि इसको प्रिंस ऑफ पिलग्रिम्स यानी तीर्थ यात्रियों का राजकुमार कहा जाता है। किताब इसकी थी सीयू की, जिसके अंदर पुष्यभूति वंश के बारे में जानकारी देखने को मिलती है और ये हर्षवर्धन के काल में आया था। क्लियर है यहां तक बात, कोई डाउट यहां पर नहीं रहना चाहिए। और ह्यून सांग ने हमें बैराट सभ्यता के बारे में क्या बताया? ह्यून सांग बोलता है कि यहाँ पे आठ मंदिर रहे थे और इन आठों मंदिर का विनाश किया था हुण राजाओं ने। तो अपन को बैराट सभ्यता के बारे में ह्यून सांग से जानकारी मिल जाती है। तो ये सारी की सारी बैराट सभ्यता के बारे में बात हो गई। अब अपन क्या करते हैं कि भाई एक बढ़िया सा राजस्थान का मैप लेते हैं और अपन सारी की सारी चीजों को इसी मैप के ऊपर डिनोट करने की कोशिश करते हैं। अब देखो एग्जाम्स में जितने भी सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं ना, उनके चार पांच प्रोविजन है, चार पांच पर्सपेक्टिव्स हैं जो अपन सभ्यता के तौर पे मैच कर सकते हैं। भाई क्या पूछेंगे वो, क्या क्या चीजें मिली वो पूछ लेंगे, एक्सकावेटर का नाम पूछ लेंगे, एक्सकावेटर के नाम के साथ साथ में वो और क्या पूछ लेंगे कि भाई ये जो सभ्यता थी इसकी क्या इंपॉर्टेंस थी, कोई धर्म से इसका रिलेशन था या नहीं था, और कोई इंपॉर्टेंट ट्रेवलर अगर उस सभ्यता से जुड़ा हुआ है तो उसके बारे में सारी की सारी चीजें आ जाएंगी। तो अपन क्या करेंगे, जब अपन रिवीजन करेंगे तो एक बढ़िया सी टेबल बनाएंगे, एक एक जगह पर अपन सारे एक्सकावेटर के नाम लिखेंगे, एक एक जगह पर अपन देखेंगे कि क्या क्या इंपॉर्टेंट चीजें वहां से मिली, कौन से डिस्ट्रिक्ट में थे, कौन सी नदी के तट पे थे, ये सारी की सारी बातें अपन रिविजन के अंदर देख लेंगे भैया। क्लियर है? अब अपन को क्या करना है, राजस्थान का मैप आ गया, अब अपन पूरे राजस्थान में घूमने चलते हैं, एक एक डिस्ट्रिक्ट को घूमते हैं और घूमते दौरान अपन ये देखते हैं कि उस जिले के अंदर जो है वो बढ़िया सी कोई सभ्यता है या नहीं है, और अगर सभ्यता है तो क्या इंपॉर्टेंट चीजें थी उस सभ्यता। तो ये सारी की सारी बात अपन एक मैप के थ्रू इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो आप अपने प्लेन की, अपन घूमने वाले हैं जिले में, तो अपने प्लेन की सुरक्षा पेटी बांध लो और इस यात्रा पे आप सभी का स्वागत है। देखते हैं भैया कौन कौन से जिले में अपने को क्या क्या चीजें मिलती। चलो भाई, तो अपन जो है सबसे पहले स्टार्ट करते हैं नॉर्थ से। तो नॉर्थ में कौन सा जिला आता है? तो साहब हनुमानगढ़ आता है। थोड़ा पतला कर लेते हैं इसको जिससे बढ़िया बने, ठीक है। हनुमानगढ़ जिला आता है। जब अपन हनुमानगढ़ की बात करते हैं तो एक इंपॉर्टेंट सभ्यता आती है वहां पर, अपन सबको याद है भाई कौन सी सभ्यता, वो सभ्यता जो जुड़ी हुई थी इंडस वैली सभ्यता से, वो सभ्यता जो कालीबंगा के नाम से जानी जाती है, कालीबंगा, ठीक है भाई। हनुमानगढ़ में देख ली साहब कालीबंगा। कालीबंगा के अलावा एक और पीलीबंगा, पीलीबंगा। और हमें यहां पे देखने को मिलती है एक कौन सी सभ्यता? रंग महल। कौन सी सभ्यता? रंग महल। अब इसको याद कैसे करना है कि भाई जब भी हनुमानगढ़ में जाएंगे ना तो अपन रंग की बात करेंगे, कौन से रंग की? काले और पीले रंग की बात करेंगे। काले से कालीबंगा, पीले से पीलीबंगा और रंग से रंग महल। क्लियर है यहां तक बात? बिल्कुल याद रह जाना चाहिए कि हनुमानगढ़ में कौन सी कौन सी सभ्यता है, तीनों आंखें बंद करके याद करो, कौन सी भैया? कालीबंगा, पीलीबंगा और रंग महल। ठीक है, अब सुनो रंग महल के बारे में दो चार बढ़िया बढ़िया इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। अपन क्या कर रहे हैं, जो अपने सभ्यताएं अपने सिलेबस में दे रखी है वो तो सारी डिस्कस करी है, और जो इंपॉर्टेंट सभ्यताएं छोटी छोटी हैं उनके बारे में चार पांच फैक्ट्स अपने को पता होने चाहिए, उनको अपन क्लास के अंदर बढ़िया तरीके से रट लेंगे। एक एक सभ्यता जो है वो नहीं छूटेगी और एग्जाम में अपने क्वेश्चन वहीं से ही अटकेंगे। देख लेते हैं भाई रंग महल, तो रंग महल कहां पर है? तो साहब हनुमानगढ़ में है। क्लियर। रंग महल का जो उत्खनन होता है वो होता है उन्नीस सौ बावन से लेकर उन्नीस सौ चौवन तक। करने वाले व्यक्ति कौन? डॉक्टर हन्ना रिड। कौन भाई? डॉक्टर हन्ना रिड। क्लियर है साहब बात। अब ये जो डॉक्टर हन्ना रिड थे ये कौन थे? ये एक स्वीडिश ग्रुप को नेतृत्व करके लेकर आए, स्वीडिश ग्रुप को लेकर आए, और उन्होंने जब यहां पे उत्खनन किया तो यहां पर इनको मिलती है गुरु शिष्य की मूर्ति। गुरु शिष्य की मूर्ति क्या देखने को मिलती है? गुरु शिष्य की मूर्ति। रंगमहल आ जाएगा। पांच फैक्ट आपके तैयार है। कौन से? उन्नीस सौ बावन चौवन में उत्खनन हुआ, करने वाले व्यक्ति कौन थे? डॉक्टर हन्ना रिड थे। अच्छा साहब हन्ना रिड साहब थे, तो इस स्वीडिश ग्रुप को लेकर आते हैं और उत्खनन के दौरान इनको मिलती है गुरु शिष्य की मूर्ति। अब अपन हनुमानगढ़ तो पूरा बढ़िया हो गया, घूम लिया हनुमानगढ़। अब अपन हनुमानगढ़ से ही थोड़ा नीचे चलते हैं। कहां चलते हैं भाई? अपन चलते हैं झुंझुनू। कहां चलते हैं भाई? झुंझुनू। अब बात कर ले झुंझुनू की, तो भाई झुंझुनू में हमें एक सभ्यता देखने को मिलती है, उस सभ्यता का नाम है सुनारी सभ्यता। क्या नाम है भाई? सुनारी सभ्यता। और यहां पर अपन को लौह गलाने की भट्टियां मिलती है। क्या मिलती है? लौह गलाने की भट्टियां मिलती है। लौह गलाने की भट्टियां देखने को मिलती है। सभ्यता का नाम सुनारी सभ्यता। कहां पर है? झुंझुनू में है। क्या मिलता है? तो यहां पे लौह गलाने की भट्टियां देखने को मिलती है। अब मुझे अच्छे से याद करके बता दो, झुंझुनू जाओगे तो किससे मिलोगे? तो साहब सुनारी से मिलेंगे। अच्छा सुनारी कौन? अरे भाई वही जो लौह गलाने की भट्टियों का काम करती है। और कहां पे रहती है? तो भाई झुंझुनू में रहती है। हनुमानगढ़ में तीन से मिली है, काली पीली रंग, और झुंझुनू जैसी पहुंचे तो हमने किसको ढूंढ लिया? सुनारी को ढूंढ लिया। चलो भाई अब झुंझुनू के नीचे अपन चलते हैं सीकर में। और जैसे ही सीकर का नाम लेते हैं ना तो मेरे सारे दोस्तों को एक ही सभ्यता का नाम आता है, और वो सभ्यता है हमारे बोल गणेश जी महाराज की जय, गणेश्वर सभ्यता। <laughs> गणेश्वर सभ्यता, गणेश्वर सभ्यता, गणेश्वर सभ्यता। अब गणेश्वर सभ्यता के बारे में भी दो तीन फैक्ट बता दो, सारी की सारी चीजें याद है। पहला, कौन से जिले में है? तो साहब सीकर जिले में, अभी तो आपने बताया। करने वाले व्यक्ति कौन? तो आरसी अग्रवाल साहब। अच्छा, और मुझे बता दो गणेश्वर सभ्यता को क्या कहा जाता है? बार बार याद दिला रहा हूं भैया, क्या कहा जाता है?
गणेश्वर सभ्यता को कहा जाता है ताम्र सभ्यताओं की जननी। क्या कहा जाता है? ताम्र सभ्यताओं की जननी। क्लियर है? तो अपन सीकर घूम लिए, झुंझुनू घूम लिए, हनुमानगढ़ घूम लिए। अब मुझे एक, एक और बात बता दो, गणेश्वर सभ्यता किसी नदी के तट पर है क्या? तो हाँ साहब है नदी के तट पे। कौन सी नदी के तट पे? कांतली नदी के तट पे। कांतली नदी के तट पर, कांतली नदी के तट पर। चलो भाई हनुमानगढ़ घूम लिए, झुंझुनू घूम लिए, अब आ गया भाई अपनी कैपिटल सिटी जयपुर। जयपुर, जयपुर पहुंचे तो हमने क्या देखा सर? एक तो आपने आज ही हमें बताया बैराट सभ्यता, एक तो आपने आज ही हमें बताया बैराट सभ्यता, ठीक है, बैराट सभ्यता है। और हमें यहां पर देखने को मिलती है एक और सभ्यता, जोधपुरा सभ्यता। कौन सी सभ्यता? जोधपुरा सभ्यता। जोधपुरा सभ्यता। कौन सी सभ्यता? जोधपुरा सभ्यता। अब मुझे जल्दी से बताओ, जयपुर घूमने चले तो कौन सी सभ्यताएं दिखी? एक तो जोधपुरा सभ्यता और एक बैराट सभ्यता। और बैराट सभ्यता के बारे में तो हम रट चुके हैं, एक्सकावेटर का नाम याद कर चुके हैं, कौन सी नदी के किनारे है, कौन सी जगह पर है, क्या क्या इंपॉर्टेंट चीजें मिली, ये तो हम भैया रट चुके हैं। सर अब बार बार बोल के आप जो है हमें परेशान कर रहे हो, लेकिन मेरी गारंटी है कि अगर इसी तरीके से अपन चलते रहे तो सारी की सारी सभ्यताएं यहाँ पर अपनी रट जाएंगी। क्लियर है? चलो भाई जयपुर पहुंच गए। अब जयपुर के अलावा अपन कहां चलते हैं यार? इस तरफ तो बहुत घूम ली, अब थोड़ा सा जो है ना अपन इस तरफ चलते हैं, बीकानेर चलते हैं यार घूमने। चलो भाई बीकानेर चलते हैं घूमने, आओ भाई बीकानेर घूम के आते हैं। बीकानेर जैसे ही अपन पहुंचते हैं तो वहां पर एक सभ्यता आती है। कौन सी सभ्यता? उस सभ्यता का नाम है सौंथी सभ्यता या सौंधी सभ्यता। सौंथी सभ्यता, सौंथी सभ्यता या सौंधी सभ्यता कहां पर है? तो सर बीकानेर में है। और इसको क्या कहते हैं? इसको अच्छे से याद हो गया हमें, रटी हुई चीज है क्या कि इसको कालीबंगा प्रथम के नाम से जाना जाता है। कालीबंगा प्रथम के नाम से जाना जाता है। एक्सकावेटर कौन है इसका? तो साहब हमें अच्छे से याद है अमलानंद घोष। अमलानंद घोष इसके एक्सकावेटर है। और सर इसके दो इंपॉर्टेंट सेंटर्स भी हैं, इसी सौती सभ्यता के दो इंपॉर्टेंट सेंटर्स भी हैं। पहला सेंटर कौन सा है? सावणिया, सावणिया। और दूसरा इंपॉर्टेंट सेंटर कौन सा है? पुगल। कौन सा है भैया? पुगल। अब जैसे ही बीकानेर जाएंगे घूमने तो हमें कौन सी सभ्यता मिलेगी? सौथी सभ्यता मिलेगी। अच्छा, इसका उत्खनन करने वाले व्यक्ति कौन? अमलानंद घोष साहब। अच्छा मुझे ये बता दो कि इसके दो इंपॉर्टेंट सेंटर कौन से हैं? तो सावणिया और पुगल है, और इसे कालीबंगा प्रथम के नाम से भी जाना जाता है। तो बीकानेर तो अपन को पूरा अच्छे से याद हो गया। अब बीकानेर से थोड़ा सा नीचे अपन घूमने चलते हैं भैया बाड़मेर में। कहां पर? बाड़मेर। बाड़मेर में एक जगह है जिस जगह का नाम है क्या सर? उस जगह का नाम है, अच्छे से याद आ गया, तिलवाड़ा।
क्या नाम है? तिलवाड़ा। अब जब बाड़मेर के तिलवाड़ा की बात हुई है तो मेरे सारे दोस्तों को क्लास नंबर फर्स्ट अच्छे से रिवाइज हो जानी चाहिए। कौन सी है वो क्लास? तो अपन को अच्छे से याद है कि साहब हमने बात करी थी पाषाणकालीन इंपॉर्टेंट सभ्यताओं की, और जब हम पाषाणकालीन सभ्यताओं की बात करते हैं तो पहला नाम तो आता है तिलवाड़ा। तो पहले सुन लो तिलवाड़ा की कहानी रिवाइज कर लो। पहली बात तिलवाड़ा के अंदर कि कोई नदी है क्या जिसके तट पे बसी हुई है? तो हाँ साहब लूणी रिवर है, लूणी नदी है, और पाषाण युगीन सभ्यता है, पाषाण कालीन सभ्यता है, ठीक है। और क्या मिला यहां से सर? हमें मिले थे तिलवाड़ा से पशुपालन के साक्ष्य। क्या मिले भैया? पशुपालन के साक्ष्य। और हमें एक और तगड़ी चीज देखने को मिली थी भाई, याद करके बता दो, लिख रहा हूं मैं, याद करके बता दो। हमें वहां से देखने को मिले थे लघु पाषाणकालीन औजार, जिन्हें हम क्या कहते हैं? माइक्रोलिथ्स। क्या कहते हैं भैया? माइक्रोलिथ्स। तो ये तिलवाड़ा की तो सारी की सारी बातें हो गई। कौन सी नदी के किनारे? लूणी नदी के किनारे। जिला कौन सा है? साहब बाड़मेर है। पाषाण युगीन सभ्यता है, और हमें वहां से क्या मिलते हैं? पशुपालन के साक्ष्य मिलते हैं। और हमें वहां से भाई कुछ नहीं मिलता, हमें मिलते हैं लघु पाषाणकालीन औजार, जिन्हें हम माइक्रोलिथ्स कहते हैं। क्लियर है यहां तक बात? अब जब पाषाणकालीन की बात हुई है ना, तो मैं एक और जगह बता दूंगा बढ़िया सी। कौन सी? एक तो आपने तिलवाड़ा बताई थी, और दूसरी आपने हमें बनाई थी भीलवाड़ा के अंदर कोठारी नदी के किनारे एक और तगड़ी सभ्यता। कोठारी नदी के किनारे एक और इंपॉर्टेंट सभ्यता, कौन सी थी वो सभ्यता? याद करके मुझे बता दो। बागोर सभ्यता। बागोर सभ्यता कौन सी सभ्यता थी? बागोर सभ्यता। कहां पर है? तो साहब भीलवाड़ा के अंदर है, पाषाण युगीन सभ्यता है, कोठारी नदी के किनारे है, पशुपालन के साक्ष्य मिले, और हमें वहां से भी माइक्रोलिथ्स देखने को मिलते हैं। पशुपालन, पाषाणकालीन सभ्यता, तो दो इंपॉर्टेंट अपने को याद हो गए। अब मुझे एक बात जल्दी से याद करके बताओ, और भी कोई साइट्स थी क्या अपने पाषाणकालीन युग की? तो हाँ साहब थी, साइट्स तो थी यार कोई सी। कौन सी साइट थी याद करके बताओ, तुम्हारे दिमाग में सब लिखा हुआ है, अभी याद करके बताओ उसको, कौन सी साइट थी? सर आपने हमें अच्छे से बताया था कि नागौर के अंदर तो कौन है? जेडी। जेडी बोले तो एक तो है सब जायल, और एक है कौन? डीडवाना। कौन? डीडवाना। नागौर में लिख लिया अपन ने जेडी, जायल और डीडवाना। और जैसे ही अपन नागौर से थोड़ा सा नीचे आते हैं अजमेर, तो अजमेर में अपन देखते हैं कौन सा पुष्कर? बूढ़ा पुष्कर। कौन सा पुष्कर? बूढ़ा पुष्कर। और ये पांचों की पांचों साइट कैसे है, ये हमें अच्छे से याद हो गया कि ये पांचों की पांचों साइट जो है वो है पाषाणकालीन युगीन की साइट। कौन कौन सी पांचों साइट रट लो अभी के अभी। अजमेर की बूढ़ा पुष्कर, नागौर की जेडी, जेडी बोले तो जायल और डीडवाना, बाड़मेर गए तो तिलवाड़ा देख लिया, और भीलवाड़ा गए तो हमने देख लिया कौन सा? बागोर। तो पांचों की पांचों पाषाणकालीन साइट हमें लोकेशन के साथ बढ़िया इंफॉर्मेशन के तौर पे याद हो गई है। तो भीलवाड़ा हो गया, यहां घूम लिए साहब। और अपन कहां चले यार? अब मेरा थोड़ा सा मन कर रहा है कि यार इधर घूमने चलते हैं अपन, उदयपुर चलो साहब। उदयपुर में अपन जब घूमने गए तो वहां पर तो हमारी फेवरेट सभ्यता नाम याद आ गई, कौन सी? आहड़ सभ्यता।
आहड़ सभ्यता कहां पर है? तो उदयपुर में है। नदी कौन सी? तो आयड़ और बेड़ाच नदी के किनारे है। और इसके उत्खनन करता तो साहब चार हैं और वो अच्छे से याद है, अब बार बार मत बताओ कौन से हैं, तो याद कर लो यार एक बार और। Akshay Kirti Vyas, H D Sakhaliya, R C Agarwal और चौथा कौन सा, बढ़िया करके याद बता दो, वीरेंद्र नाथ मिश्र। क्लियर है? आहड़ सभ्यता के अंदर अपन जब बात कर रहे थे तो एक निमोनिक भी बनाया था अपन ने, क्या कि भाई जब भी हम आहड़ सभ्यता की बात करेंगे ना तो हम उसको याद करने की कोशिश कैसे करेंगे कि इन आहड़ सभ्यता की तीन इंपॉर्टेंट साइट है सर। इन आहड़ सभ्यता की तीन इंपॉर्टेंट साइट है। कौन सी है वो साइट? साहब हमने एक निमोनिक बनाया था, बॉग ऊबर। बॉग ऊबर, एक बॉग नाम का आदमी है जो ऊबर में बैठ के जाता है, और ये तीनों साइट्स को याद करने का तरीका है। कैसे भाई? जब भी हम बात करते हैं आहड़ सभ्यता की साइट का तो हमें तीन साइट्स के नाम याद करने हैं। बी से बालाथल जो कि है उदयपुर में, तो ये सब ये हो गया। ओ से ओजियान जो कि है आपके भीलवाड़ा में, और जी से गिलुंड जो कि है आपके राजसमंद में। लो भैया तीन और जिले अपन ने कवर कर लिए। कौन से? उदयपुर में तो आ गया बालाथल, राजसमंद में आ गया अपना गिलुंड, और भीलवाड़ा में कौन सा हो गया भाई? भीलवाड़ा में हो गया आपका ओजियान। कौन सा हो गया? ओजियान। तो ये बॉग ऊबर, बी से बालाथल कहां पर है? उदयपुर में। ओ से ओजियान कहां पर है? भीलवाड़ा में। जी से गिलुंड कहां पर है? तो भैया राजसमंद में। तो घूम लिए साहब, खूब थक गए क्या घूम के? अरे यार दो चार बढ़िया बढ़िया डिस्ट्रिक्ट्स और घुमा देता हूं। कहां पर? तो भाई जयपुर तो अपन पहुंच ही चुके थे, इससे थोड़ा सा नीचे अपने चल लो, कहां पर? रेड। कहां पे चल लो अपने? रेड चल लो। अब रेड क्या है यार? रेड के अंदर एक बहुत तगड़ी चीज देखने को मिलती है। रेड के अंदर बहुत तगड़ी चीज देखने को मिलती है। जब हम रेड सभ्यता की बात करते हैं तो यहां पर हमें मिलते हैं बहुत तगड़ी चीज। यहां पे मिलते हैं हमें एशिया के सबसे बड़ा सिक्कों का भंडार। एशिया का सबसे बड़ा सिक्कों का भंडार जो है वो हमें देखने को मिलता है। कहां पर? रेड में देखने को मिलता है। इसी वजह से इसको प्राचीन समय का टाटा नगर भी कहते हैं। तो क्वेश्चन आ जाए कि प्राचीन समय का टाटा नगर किसको कहते हैं? तो रेड को कहते हैं। अच्छा क्यों कहते हैं? क्योंकि यहां पर एशिया का सबसे बड़ा सिक्कों का भंडार जो है वो देखने को मिला है। तो भाई ये सारी की सारी अपनी इंपॉर्टेंट बातें थी। अच्छा एक और जिला है जिसको मैं आप लोगों को घुमाना चाहता हूं और वो जिला है आपका भरतपुर। क्या है भैया, कौन सा जिला है? भरतपुर। अब भरतपुर के अंदर जाओगे तो केवलादेव में तो घूमेंगे, लेकिन अपने एक साइट भी थोड़ी सी अपन याद कर लेते हैं जो अपने सभ्यता के तौर पे, प्राचीन सभ्यता के तौर पे थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है। भरतपुर के अंदर हम जब गए ना तो हमने दर्शन किए किसके? जाख बाबा के। किसके दर्शन किए भैया? जाख बाबा के दर्शन किए। कहां पर किए? भरतपुर की एक जगह है नोह, नोह में। कहां पर है? नोह में। क्या दर्शन किए अपने? जाख बाबा के। अभी जो जाख बाबा की मूर्ति है ना, ये जाख बाबा की मूर्ति एक यक्ष की मूर्ति है शुंग काल की। किसकी मूर्ति है? यक्ष की मूर्ति है।
यक्ष की मूर्ति है। किसकी? शुंग काल की यक्ष की मूर्ति है। शुंग काल की यक्ष की मूर्ति है जो पांच मीटर लंबी है, पांच मीटर लंबी देखने को मिलती है। किसकी? जाख बाबा की मूर्ति, जो यक्ष की मूर्ति है शुंग काल की। कहां पर है? तो नौह में है। नौह कहां पर है? तो भरतपुर में है। तो ये सारी की सारी इंपॉर्टेंट सभ्यताओं की अपन ने यहाँ पे चीजें डिस्कस कर ली थी। तो भाई अपने को क्या करना है, अब इसका देखो बढ़िया सा ट्रिक बताता हूँ। राजस्थान का मैप खरीदना है, जहां जहां पर भी इंपॉर्टेंट सभ्यता है उनको डिनोट करना है, और छोटे छोटे मैप में ना छोटा छोटा माइंड मैप बनाते हुए चलना है कि भाई जहां पर लिख दिया कालीबंगा, दो चार पांच इंपॉर्टेंट बातें जो बताई वो लिख लो, फिर याद कर लो पीलीबंगा, फिर रंगमहल, ऐसे करते करते राजस्थान के पूरे के पूरे मैप को आप सभ्यताओं से भर दो। और बार बार जितनी बार अपन इसका रिवीजन करेंगे, बार बार जितनी बार इन चीजों को याद करेंगे, उतनी बार अपने टिप्स पर रहेंगी। फनी फनी से निमोनिक बनाने, निमोनिक को लेकर एक मेरा आपसे निवेदन है कि भाई आप जितने भी निमोनिक बताओ, हम जो निमोनिक बता रहे हैं उनको तो लिख ही लो, अपने तौर पे फनी निमोनिक बनाओ, और इतने बेवकूफ भरे होने चाहिए, इतने फनी होने चाहिए वो निमोनिक कि आपको आसानी से याद रह जाए। भाई निमोनिक ऐसा होना चाहिए जिसको आप कभी भुला ना पाओ। लेकिन आप लोगों को एक और बात बताता हूँ, कई बार ये हो जाता है कि निमोनिक तो अपन को याद रह जाते हैं लेकिन उसका फुल फॉर्म ही याद नहीं रहता। तो इसके लिए क्या है, जहां पे जरूरी है वहां निमोनिक बना लिया, जहां पर जरूरी है वहां माइंड मैप से याद कर लिया, जहां पर जरूरी है अपन ने टेब्यूलर फॉर्म के अंदर जो है वो सारी की सारी चीजों को देख लिया। अब जब अपन प्राचीन सभ्यताओं का रिवीजन करेंगे तो एक बड़ी सी टेबल बनाएंगे और वहां पे साइड बाय साइड सारी की सारी चीजों को लिखते हुए चलेंगे। तो आशा करता हूं आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी, और आप इस चैनल को, मिशन ज्ञान के सीईटी प्लेटफॉर्म को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। टेलीग्राम पर जो नोट्स आ रहे हैं उनको बार-बार याद करते रहिए, जिससे आपकी तैयारी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाए। Thank you.